नमस्कार किसान भाईयों आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल किसान एडवाईज पर किसान भाईयों आज हम बात करने वाले हैं बकरी की नसल में हम अगली कड़ी में अगली वीडियो लेकर आए हैं जमुनापारी बकरी के बारे में आज हम इस बकरी के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें किसान भाईों भारत की लगबग 60% से अधिक जनसंक्या खेती और पुसु पालन से अपनी जीवी का चलाती है वहीं अभी के समय में बकरी पालन का वैवसाई का पितेजी से उबर कर शामने आ रहा है बकरी पालन किसानों के लिए फाइदे का सोदा साबित हो रहा है भारत बकरी पालन में सबसे पहले इस्तान पर है वीश्व में सबसे अधीग बकरियां भारत में पाली जाती हैं देश में बकरियों की लगबग 37 से भी अधीग नसलें पाही जाती हैं उन में से एक नसल है जमुनापारी नसल जिसका पालन करके किसान अच्छा मुनापा कमा स लगते हैं आईए जानते हैं जमनापारी बक्री के बारे में खास्यत और इसे पालने से मिलने वाले फाइदों के बारे में अगर हम जमनापारी बक्री के पालन के लिए उच्छी तिस्तान की बात करें तो सबसे पहले बक्री पालन के लिए अच्छे से सैड बनाएं बक्री पालन शुरू करने के लिए एक ऐसी जगह चुने जहां नमी एवम आसपास खुला मैदान हो ताकि बकरियों को रोजना हराचारा खिला सकें सुध हवा और पीने का पानी हो बगरी पालन के लिए करीब 8-10 वर्ग फिट की जगह होनी चाहिए कहां पाई जाती हैं ये जमुना पारि बकरी का पालन सेथ्र यमुना नदी के आसपास सेथ्रों में खूब होती हैं इस नसल की बकरियां उत्रपर्देश के किटावा जिला में मुखी रूप से पाई जाती है इसके अलावा ये बकरियां पंजब, हरियाना, राजस्तान, बिहार और मद्यपर्देश तो व किसान बाईयों जमनापारी बक्री की नसल का रंग सपेद होता है यह बक्रियों की पीट पर बाल लंबे और सींग छोटे होते हैं इन बक्रियों के कान बड़े और मुड़े हुए होते हैं यह बक्रिया अन्य नसलों के मुकाबले उंची और लंबी होती हैं अगर हम जमनाप जमनाप्री बक्री की विशेषता की बात करें तो इस बक्री का वज़न सहमान्य तर बक्रियों के वज़न से अधिक होता है यह बक्री पूरे जीवन काल में 15-20 बच्ये देगा इस नशल की बक्री परदियं email? से दो लिटर तक दूद दे देती हैं जमनापारी बकरी का दूज स्वादिष्ट और अच्छा होता है इस बकरी की पालन के लिए केंदरी अनुसंधान संस्तान में प्रक्सिशन भी दिया जाता है बाजारों में इसकी मास्क कापी मांग रहती हैं इन बकरियों की कीमत लगब कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं चैनल को सबस्क्राइब करें और मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिन